दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel जिसका नाम है RD Education. दोस्तों, एक बार फिर हम आपके लिए एक नई वैकेंसी की जानकारी लेकर आए हैं जो कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से है। दोस्तों, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी कि जेएसएससी ने 701 प्रशिक्षण अधिकारी के पदों पर भर्ती की अधिसूचना जारी की है और इस वैकेंसी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। आप इस वैकेंसी में 12 अप्रैल 2022 से अप्लाई कर सकते हैं। तो क्या है इस वैकेंसी की पूरी डिटेल, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, ये है इस वैकेंसी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि 6 अप्रैल 2022 को जारी किया गया था। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने प्रशिक्षण अधिकारी के 701 पदों पर वैकेंसी की अधिसूचना जारी की है और आप इसमें 12 अप्रैल 2022 से अप्लाई कर सकते हैं। चलिए जानते हैं इस वैकेंसी के पदों की रिक्तियों के बारे में। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं पद का नाम और कुल रिक्त पदों की संख्या। नंबर वन, प्रशिक्षण अधिकारी कोपा के यहाँ पर चार पोस्ट हैं। नंबर सेकंड, प्रशिक्षण अधिकारी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के आठ पद हैं। नंबर थर्ड, प्रशिक्षण अधिकारी शीट मेटल वर्कर की यहाँ पर दो पोस्ट हैं। नंबर फोर, प्रशिक्षण अधिकारी फ्रंट ऑफिस असिस्टेंट की यहाँ पर छह पोस्ट हैं। नंबर फाइव, प्रशिक्षण अधिकारी fashion technology, fashion design and technology की यहाँ पर फोर्टीन पोस्ट है। नंबर सिक्स, प्रशिक्षण अधिकारी बेसिक कॉस्मेटोलॉजी की यहाँ पर सिक्स पोस्ट हैं। नंबर सेवन, प्रशिक्षण अधिकारी civil technology cutting and tailoring की यहाँ पर टेन पोस्ट है। नंबर एट, प्रशिक्षण अधिकारी ड्रॉट्समैन मैकेनिकल की यहाँ पर एट पोस्ट है। नंबर नाइन, प्रशिक्षण अधिकारी ड्रॉट्समैन सिविल की यहाँ पर सिक्स पोस्ट है। नंबर टेन, प्रशिक्षण अधिकारी मैकेनिक मोटर व्हीकल की यहाँ पर फोर्टीन पोस्ट है। नंबर इलेवन, प्रशिक्षण अधिकारी टर्नर की यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स पोस्ट है। नंबर ट्वेल्व, प्रशिक्षण अधिकारी मशीनिस्ट ग्राइंडर की यहाँ पर टू पोस्ट है। नंबर थर्टीन, प्रशिक्षण अधिकारी वायरमैन की यहाँ पर एट पोस्ट है। नंबर फोर्टीन, प्रशिक्षण अधिकारी मशीनिस्ट की यहाँ पर ट्वेंटी पोस्ट है। नंबर फिफ्टीन, प्रशिक्षण अधिकारी प्लम्बर की यहाँ पर टेन पोस्ट है। नंबर सिक्सटीन, प्रशिक्षण अधिकारी मैकेनिक ट्रैक्टर की यहाँ पर टू पोस्ट है। नंबर सेवनटीन, प्रशिक्षण अधिकारी सर्वेयर की यहाँ पर टेन पोस्ट है। नंबर एटीन, प्रशिक्षण अधिकारी मैकेनिक डीजल की यहाँ पर फोर्टी फोर पोस्ट है। नंबर नाइनटीन, प्रशिक्षण अधिकारी वेल्डर की यहाँ पर सिक्सटी पोस्ट है। नंबर ट्वेंटी, प्रशिक्षण अधिकारी मैकेनिक जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक की यहाँ पर थर्टी फोर पोस्ट है। नंबर ट्वेंटी वन, प्रशिक्षण अधिकारी फिटर की यहाँ पर वन ट्वेंटी टू पोस्ट है। नंबर ट्वेंटी टू, प्रशिक्षण अधिकारी विद्युत की यहाँ पर वन थर्टी थ्री पोस्ट है। नंबर ट्वेंटी थ्री, प्रशिक्षण अधिकारी मैथ्स की यहाँ पर सेवेंटी फोर पोस्ट है और नंबर ट्वेंटी फोर, प्रशिक्षण अधिकारी ड्राइंग की यहाँ पर सेवेंटी एट पोस्ट है। इस तरह से झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने सात सौ एक प्रशिक्षण अधिकारी के पदों पर भर्ती की अधिसूचना जारी की है।
चलिए जानते हैं इसकी सैलरी के बारे में। तो प्रशिक्षण अधिकारी की पोस्ट के लिए आपको लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग पैंतीस हजार चार सौ से एक लाख बारह हजार चार सौ रुपये दिया जाएगा। चलिए बात करते हैं इस वैकेंसी में एज लिमिट की। तो यहाँ पर अनारक्षित एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए मिनिमम 21 साल और मैक्सिमम 35 साल एज लिमिट रखी गई है। नंबर सेकंड, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति के पुरुष एवं महिला दोनों के लिए मिनिमम एज लिमिट 21 साल और मैक्सिमम 38 साल रखी गई है। नंबर थर्ड, अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची वन एवं पिछड़ा वर्ग अनुसूची सेकंड पुरुष के लिए मिनिमम एज लिमिट 21 साल और मैक्सिमम 37 साल रखी गई है। नंबर फोर, महिला अनारक्षित आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची वन एवं पिछड़ा वर्ग अनुसूची सेकंड के लिए मिनिमम एज लिमिट 21 साल और मैक्सिमम एज लिमिट 38 साल रखी गई है। परीक्षा शुल्क की अगर हम बात करें तो परीक्षा शुल्क सौ रुपये यहाँ पर रखा गया है, जिसमें परीक्षा शुल्क में छूट झारखंड राज्य के अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा शुल्क पचास रुपये है और कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग झारखंड रांची के पत्रांक एट डबल फाइव नाइन दिनांक 23 अक्टूबर 2019 के आलोक में झारखंड राज्य के 40% अथवा इससे अधिक निःशक्तता वाले दिव्यांग अभ्यर्थियों को परीक्षा शुल्क में छूट अनुमान्य है। चलिए बात करते हैं अब इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में। तो आप इस वैकेंसी में 12 अप्रैल 2022 से अप्लाई कर सकते हैं और इसकी लास्ट डेट 12 मई 2022 है। परीक्षा शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि 14 मई 2022, फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड करने की तिथि 16 मई 2022, समर्पित आवेदन के अशुद्ध प्रविष्टियों का संशोधन की तिथि 17 मई 2022 से 19 मई 2022 और इसकी OMR आधारित परीक्षा की संभावित तिथि करीब जून माह के प्रथम सप्ताह में हो सकती है। तो ये थी दोस्तों झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से 701 प्रशिक्षण अधिकारी के पदों पर निकाली गई भर्ती की अधिसूचना की जानकारी। एक बार फिर हम आपको बता दें कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने 701 प्रशिक्षण अधिकारी के पदों पर भर्ती की अधिसूचना जारी की है, जिसमें आप 12 अप्रैल 2022 से 10 मई 2022 तक अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन इसकी झारखंड है और क्वालिफिकेशन इसमें ग्रेजुएशन पास मांगा गया है।